नमस्कार दोस्तों नीशा फूड कलब में आपका स्वागत है उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे आज हम बनाने वाले जट पर त्यार होने वाले बटूरे यह बनाने में भी वहुत अहसान है और इसके लिए हमें ज्यादा समय भी नहीं चाहिए इंस्टेंट बटूरे बनाने के लिए हमें चाहिए दो कप मैदा आदा कप सूजी आदा कप दही एक चमच इनो टेस्ट के कोर्डिंग नमक एक चमच बेकिंग पाउडर सबसे पहले सभी चीजों को बाउल में डाल और एक चमच की हैल्प से थोड़ा मिक्स कर देंगे अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर इसका डो त्यार कर लेंगे डो रेडी हो गया है अब इसमें एक चमच तेल डाल कर डो को थोड़ा और खीचेंगे ताकि आता अंदर तक चिक न हो जाए हमारा डो त्यार है अब इसे डख कर 15 मिनट के लिए रख देंगे ताकि यह अच्छे से सेट हो जाए डो त्यार हो चुका है अब हम लोया त्यार कर लेंगे लोया त्यार होने के बाद इने बेलने के लिए मैं यहां थाली का यूज कर रही हूँ मैं यहां थोड़े सुखे आटे की मदद से इने थोड़ा लंबा बेल रही हूँ दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना ना बूले ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पोच सके लोई को बेल लेने के बाद इसे गरम तेल में डाल देंगे हमारा तेल अच्छी तरह गरम हो चुका है ये देखिए बटूरा कितनी अच्छी तरह फूला है दोनों तरफ से अच्छी तरह पकाने के बाद इसे निकाल लेंगे इसी तरह हम अपने बाखी बटूरे भी बना लेंगे मैंने छोले पहले से ही बना रखे हैं तो मैं इन्हें उनके साथ सर्व करूँगी अगर आप छोले की रेस्पी देखना चाहते हैं तो आपको वीडियो के एंड में मिल जाएगी और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं इसका लिंक देदूंगी हमारे छोले पुटूरे सर्व करने के लिए रेडि है दोस्तों वीडियो जरा भी अच्छी लगे तो लाइक कमेंट वे शेयर करना ना भूले चैनल को जरू जरू सब्सक्राइब केजिए वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद